Hello everyone, this is Doctor Anjali, welcome to my youtube channel. आज की क्लास में हम स्टार्ट कर रहे हैं light reflection and refraction part 10 and we will do the topic sign convention for spherical lenses. तो स्फेरिकल का जो साइन कन्वेंशन है वो हम किस तरीके से करते हैं वो हमें आज के क्लास में करना है एंड इसी पे बेस्ड हम न्यूमेरिकल करेंगे। तो बेटा it is just like the same in the mirror, जैसे हमने जो इस, अ, मिरर्स के अंदर मेथड का यूज़ किया था उसी मेथड को हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम पता होना चाहिए कि that is the plus X axis, this is the minus X axis, this is the Y axis and this is minus Y axis. अब यहाँ पर आपका कोई भी लेंस रखा हो, जस्ट एग्जाम्पल आपने कॉन्वेक्स लेंस रखा है या फिर यहाँ पे कॉन्केव लेंस रखा है, तो बस आपको यहाँ पर देखना है कि आपका ऑब्जेक्ट किधर है और इमेज किधर है, उस अकॉर्डिंगली आपको पॉजिटिव और नेगेटिव साइन लेना है। तो of course we guys know very well कि जो यहाँ पर अपना ऑब्जेक्ट है वो 90% केस में आप किस साइड रखते हो, लेफ्ट साइड में ही रखते हो, not in the right side. Okay, तो ये लेफ्ट साइड में आप अपने ऑब्जेक्ट को रखोगे तो जो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस है वो आप हमेशा नेगेटिव में ही लोगे, चाहे वो, अ, कॉन्केव का एग्जाम्पल हो चाहे वो कॉन्वेक्स का एग्जाम्पल हो। Okay, in the same way इसके बाद आता है सेकंड की आपकी इमेज किधर बन रही है। तो ऑब्जेक्ट समझ आ गया, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट जिसे हम किससे डिनोट करते हैं, यू से, तो यू हमेशा नेगेटिव ही होगा। अब बात करते हैं वी की। वी क्या होता है, डिस्टेंस ऑफ इमेज, इमेज किस डिस्टेंस पे है। तो वी नो वेरी वेल अगर आपकी इमेज, अगर आपकी इमेज यहाँ पे राइट हैंड साइड में बनेगी, प्लस एक्स एक्सिस में मिलेगी, तब तो आप उसको क्या लोगे, पॉजिटिव लोगे। और अगर वो लेफ्ट साइड में बन रही है, जिस साइड में ऑब्जेक्ट है उसी साइड में आपको इमेज मिल रही है, तो आपके इमेज की डिस्टेंस क्या हो जाएगी, नेगेटिव। तो इट कैन बी पॉजिटिव और negative. Okay, in the same way, in the same way अब हम आते हैं हाइट पे। तो अगर आपके ऑब्जेक्ट की हाइट यहाँ पर ऊपर की साइड है, प्लस वाई एक्सिस में है, तो जो एच है क्या होगा, पॉजिटिव होगा। एंड ऑफ कोर्स एच को हम हमेशा ही यहाँ पे पॉजिटिव ही लेके चलते हैं, तो एच तो in every case you will get the positive. But जो आपको इमेज मिल रही है वो वाई एक्सिस में, प्लस वाई एक्सिस में भी मिल सकती है, माइनस वाई एक्सिस में भी मिल रही है सकती है। तो जहां पे आपकी इमेज बन रही है उस अकॉर्डिंगली हम उसका साइन ले लेते हैं। ओके, एंड इसी पे बेस्ड हम इसके आगे न्यूमेरिकल भी करेंगे, but before that we have to know the lens formula. तो देखिए लेंस फार्मूला क्या होता है, थोड़ा सा डिफरेंस है। जैसे अगर आपने मिरर फार्मूला देखा हो तो वहां पे प्लस का साइन था। मिरर फार्मूला क्या था, one upon F equal to one upon U plus one upon V. जबकि लेंस के अंदर क्या है, one upon V minus one upon U, तो यहाँ पर माइनस का साइन आ जाता है। तो ये छोटा सा डिफरेंस है लेंस में और मिरर में। मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला इज सेम, ठीक है, H dash upon H. H dash क्या है, height of the image, and H क्या है, height of the object. Of course आपकी जो इमेज है वो कितना मैग्नीफाई होके मिली है, तो दैट इज योर मैग्निफिकेशन। अब इसी में बेस्ड हम न्यूमेरिकल करते हैं, तो न्यूमेरिकल करके जो आपके डाउट्स हैं वो भी क्या हो जाएंगे, बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे।
तो स्टार्ट करते हैं 10.3 न्यूमेरिकल से। A concave lens has a focal length of 15 centimetre. तो एक कॉन्केव लेंस है जिसकी फोकल लेंथ हमें कितनी गिवन है, 15 सेंटीमीटर गिवन है। ओके, तो सबसे पहले हमें ये देखना है कि जो फोकल लेंथ है हमें इसे प्लस में लेना है या माइनस में लेना है। ओके, ये देखेंगे at what distance should be the object form the lens place so that it forms a image at 10 centimetre from the lens, find the magnification produced by the lens. तो देखिए हमें क्या करना है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस को कैलकुलेट करना है, क्योंकि यहाँ पर यही लिखा है ना, at what distance should the object from the lens. यहाँ पे ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस कितना होना चाहिए अगर जो इमेज का डिस्टेंस है वो 10 सेंटीमीटर हो, 10 सेंटीमीटर हो कहाँ से, लेंस की साइड से। ठीक है, तो हम यहाँ पे इमेज का डिस्टेंस ले लेते हैं। देखिए कॉन्केव लेंस है, कॉन्केव लेंस में हमें पता है, कॉन्केव लेंस में हमने केवल दो ही एग्जाम्पल लिए थे, एक इन्फिनिटी का एंड पोल के बीच में। तो जो भी इमेज है वो आपकी कहाँ पे मिलती है, कॉन्केव के अंदर नेगेटिव साइड में ही मिलती है। ठीक है, कॉन्केव के अंदर हमेशा नेगेटिव साइड में इमेज मिलती है, प्रीवियस क्लास में हमने सीखा है। तो इसीलिए यहाँ पे जो इमेज का डिस्टेंस है वो क्या हो जाएगा, माइनस टेन सेंटीमीटर। तो सबसे पहले फोकल लेंथ को लिखते हैं। तो फोकल लेंथ देखिए प्लस होगी या माइनस होगी, ऑफकोर्स फोकल लेंथ क्या होगी यहाँ पे, माइनस होगी, क्योंकि यहाँ पर हमें देखेंगे तो जो इमेज है वो किस साइड मिल रही है। देखो कॉन्वेक्स के फोकल लेंथ हमेशा पॉजिटिव कंसीडर करते हैं। अगर हम ये कॉन्वेक्स का एग्जांपल लें तो कॉन्वेक्स की फोकल लेंथ हमेशा पॉजिटिव होती है और कॉन्केव की फोकल लेंथ हमेशा नेगेटिव होती है। अब आप कहेंगे कि मैम इसे रटना है क्या? बिल्कुल इसे नहीं रटना है, आपको केवल इस कंसेप्ट को समझना है कि कॉन्केव के अंदर, कॉन्केव के अंदर जो इमेज होती है वो आपको यहाँ पर मीट होती हुई दिखाई देती है फोकस पे, तो वो नेगेटिव साइड पे इमेज होती है, इसलिए यहाँ पे जो फोकस है उसको नेगेटिव लिया है। जबकि कॉन्वेक्स के अंदर, कॉन्वेक्स के अंदर इमेज इस वाले फोकस पे मिलती है। ओके, इसीलिए जो ये हमने फोकस लिया है पॉजिटिव साइड में लिया है। तो एक चीज और याद रखनी है आपको कि कॉन्वेक्स का जो फोकस है, कॉन्केव, अ, कॉन्वेक्स की जो फोकल लेंथ है वो हमेशा पॉजिटिव लोगे और कॉन्केव की जो फोकल लेंथ है उसे हमेशा नेगेटिव कंसीडर करना है। इसका रीजन भी मैंने आपको बताया। तो सबसे पहले हमें क्वेश्चन में क्या गिवन है, फोकल लेंथ गिवन है, कितनी गिवन है, माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर। इसी के साथ हमें क्या गिवन है, इमेज का डिस्टेंस गिवन है। तो जो इमेज का डिस्टेंस है इसे वी से डिनोट करते हैं और ये भी हमने कितना लिया, minus ten centimetre. Reason I hope so आपको समझ आया होगा कि माइनस साइड क्यों, साइन क्यों आया, क्योंकि जो हमें इमेज मिल रही है वो भी नेगेटिव साइड में मिल रही है और जो फोकल लेंथ है वो भी नेगेटिव साइड में है। अगर आपको अभी भी नहीं समझ आया तो देखिए ये एक फिगर हमने ड्रॉ किया, तो वी नो वेरी वेल आपको इमेज कहीं नेगेटिव साइड में मिलेगी। ओके, तो इसीलिए यहाँ पे ये कोऑर्डिनेट सिस्टम बनाया, तो this is the plus X axis, this is the minus X axis. तो फोकल लेंथ भी इधर से ही लेंगे, तो दोनों की दोनों नेगेटिव साइड में है।
अब हमें कैलकुलेट क्या करना है, सबसे पहले ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस कैलकुलेट करनी है, यू कैलकुलेट करना है, कैलकुलेट कर लेंगे। तो सबसे पहले फॉर्मूला लिखते हैं। फॉर्मूला क्या है, one upon V minus one upon U equal to one upon F. इसके बाद हम वैल्यूज पुटअप करते हैं। हमें कैलकुलेट क्या करना है, वन अपॉन यू। तो वन अपॉन यू को हम ले लेते हैं राइट साइड में, ठीक है। तो ये माइनस है, ये प्लस हो जाएगा एंड वन अपॉन एफ हो जाएगा माइनस में। अब हम यहाँ पे वैल्यूज रख देते हैं, तो ये वन अपॉन वी है तो ये हो गया माइनस टेन एंड माइनस जो फोकल लेंथ है माइनस फिफ्टीन हो गई। अब देखिए आगे देखिए, ये तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो plus one upon fifteen, okay. And U की वैल्यू क्या है यहाँ पे, माइनस टेन है ना, ये माइनस है तो ये हो गया माइनस वन अपॉन टेन, तो इसलिए इसको पहले लिख दिया, बाद में लिख दिया एक्चुअली। इसके बाद हम एलसीएम लेते हैं, तो फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी, थर्टी एलसीएम आया, फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी, टेन थ्री ज़ा थर्टी। तो आपको यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस कितनी मिल रही है, वन अपॉन यू की वैल्यू मिल रही है माइनस वन बाय थर्टी और यू की वैल्यू क्या मिली, thirty centimetre, minus thirty centimetre. अभी माइनस का मतलब क्या है, मतलब आपका जो ऑब्जेक्ट है वो भी क्या है, लेफ्ट हैंड साइड में, और हमें पता है हमने अपने ऑब्जेक्ट को लेफ्ट साइड में ही रखना है। ये तो हमने पहले ही डिस्कस कर लिया था कि जो ऑब्जेक्ट है वो लेफ्ट हैंड साइड में रखेंगे, तो चाहे कॉन्केव हो चाहे कॉन्वेक्स हो, तो जो उसका यू है वो माइनस में आएगा। तो इससे प्रूफ हो गया कि हमारा आंसर गलत नहीं है, हमारा आंसर बिल्कुल सही है, ओके। इसके बाद आते हैं हम मैग्निफिकेशन पे कि मैग्निफिकेशन कितना हुआ है। तो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला कितना होता है बेटा, V upon U, V upon U. V का वैल्यू कितना है माइनस टेन, यू का वैल्यू कितना है माइनस थर्टी। तो यहाँ पर अगर हम कैंसिल आउट करते हैं तो हमें कितना मिला one by three. One by three को सॉल्व करेंगे तो ये आया जीरो पॉइंट थ्री थ्री। अब देखिए यहाँ पर हमें ये पता चल गया कि जो आंसर है ना वो जीरो पॉइंट समथिंग में आया है, तो दैट मीन्स इमेज छोटे होके मिली है, ठीक है, जो छोटी होके मिली है, जो पहले की कंपैरेटिवली, जो ऑब्जेक्ट की कंपैरेटिवली अगर हम अपनी इमेज को देखेंगे तो वो डिमिनिश फॉर्म में मिली है, ओके। और कितने डिमिनिश हुई है, जीरो पॉइंट थ्री थ्री फैक्टर से डिमिनिश हुई है। किस टाइप की है हमें ये पता होना चाहिए। तो बेटा कॉन्केव लेंस को अगर आप देखेंगे तो उससे आपको हमेशा किस टाइप की इमेज मिलती है, कॉन्केव लेंस से हमेशा आपको वर्चुअल इमेज मिलती है, हमें ये भी पता है। हमें इरेक्ट इमेज मिलती है। द रीजन बिहाइंड दैट, जिस साइड आपका रेज आ रही है, जिस साइड से आप लाइट रे डाल रहे हो उसी साइड पे, जिस साइड से आपकी लाइट रे, ऑब्जेक्ट की लाइट रे आ रही है उसी साइड पे आपको इमेज मिलती है। तो इस टाइप की इमेज क्या होती है, इरेक्ट होती है और वर्चुअल होती है, ठीक है। एंड कितनी हो गई, वन थर्ड हो गई, पहले की कंपैरेटिवली कितनी हो गई, वन थर्ड हो गई। तो ये इसकी कुछ प्रॉपर्टीज भी हो गई, ओके। एंड ऑफ कोर्स देखिए ये तो एक बेसिक प्रॉपर्टी है जो हमें पता होनी चाहिए, और ये प्रूव भी कैसे हुआ, क्योंकि मैग्निफिकेशन क्या है, प्लस है।
जब भी मैग्निफिकेशन की वैल्यू प्लस में आती है तो that image always be virtual and erect. Okay, virtual और इरेक्ट बनती है। जब मैग्निफिकेशन बेटा माइनस में होता है ना, मैग्निफिकेशन माइनस में होता है, तब आपकी इमेज क्या होती है, रियल बनती है, ठीक है। और रियल है तो वो क्या होगी, इन्वर्टेड होगी। रियल हमेशा इन्वर्टेड होती है, रियल के साथ हमेशा इन्वर्टेड चलेगा, ये चीज दिमाग में बैठा लीजिए, एंड वर्चुअल के साथ हमेशा इरेक्ट चलेगा। ओके, तो अगर m की वैल्यू पॉजिटिव है, m की वैल्यू पॉजिटिव है तो that image always be virtual. Okay, and अगर रियल है तो हमेशा क्या मिलेगी, नेगेटिव मिलेगी। तो ये हमने 10.3 क्वेश्चन को सॉल्व किया। अब हम आते हैं 10.4 क्वेश्चन पे, तो बहुत ध्यान से समझना इसे जरूरी है। A 2 centimeter tall object is placed perpendicular to the principal axis of convex lens of focal length 10 centimeter. तो इसमें बताया है कि हमने एक कॉन्वेक्स लेंस लिया है, ठीक है, प्रिंसिपल एक्सिस के परपेंडिकुलर हमने कोई ऑब्जेक्ट को लिया है और उस ऑब्जेक्ट की हाइट कितनी है, 2 सेंटीमीटर है। तो जो h है 2 सेंटीमीटर हो गया, लेकिन प्लस लेंगे या माइनस लेंगे तो ऑफकोर्स बेटा हम अपने ऑब्जेक्ट को तो हमेशा y axis पे ही रखते हैं ना, पॉजिटिव साइड में रखते हैं, ये हमने सीखा है। तो जो हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट है h कितना हो गया, 2 सेंटीमीटर हो गया, वो भी प्लस में। Is place perpendicular to the principal axis of convex lens of focal length 10 centimetre. अब हमें यहाँ पे फोकल लेंथ भी गिवन है 10 सेंटीमीटर। अब एक कॉन्वेक्स की फोकल लेंथ हम पॉजिटिव ले या नेगेटिव ले, क्योंकि कॉन्केव के केस में अगर हमने प्रीवियस क्वेश्चन सॉल्व किया था कॉन्केव का, तो हमने यहाँ पे फोकल लेंथ को क्या लिया था, नेगेटिव लिया था। बट कॉन्वेक्स को क्या ले, तो ऑफकोर्स मैंने आपको बताया था कि बेटा कॉन्वेक्स में क्या होता है, जितनी भी लाइट रे रिफ्रैक्ट होने के बाद फोकस में मिलती है, लेकिन कौन से फोकस में मिलती है, पॉजिटिव साइड के फोकस में मिलती है, प्लस एक्स एक्सिस में मिलती है। कॉन्केव में क्या हो रहा था बेटा, कॉन्केव में क्या हो रहा था, जितनी लाइट रे मीट हो रही थी वो नेगेटिव साइड में रिफ्रैक्ट होके आ रही थी ना, ऐसा लग रहा था कि it just like appear to meet, वो मिल नहीं रही है बट ऐसे मिलती हुई प्रतीत हो रही है, लेकिन किस साइड, नेगेटिव साइड में, नेगेटिव एक्स एक्सिस में। इसलिए कॉन्केव की हमने फोकल लेंथ नेगेटिव ली थी, बट कॉन्वेक्स की जो फोकल लेंथ है हम क्या लेके चलेंगे, पॉजिटिव लेके चलेंगे। तो फोकल लेंथ कितनी हो गई बेटा, 10 सेंटीमीटर। अब हम आगे चलते हैं। The distance of the object from the lens is 15 centimetre. अगर हम ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस की बात करें लेंस से, तो हमें कितनी मिल रही है, 15 सेंटीमीटर मिल रही है। ओके, तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस हमने कितनी ली, 15 सेंटीमीटर। वंस अगेन, लेकिन प्लस में लें या माइनस में लें, तो बेटा आपको पता है कि जो ऑब्जेक्ट है वो तो आप हमेशा नेगेटिव एक्स एक्सिस पे ही रखते हैं। जो ऑब्जेक्ट है वो इसको इधर ही तो रखोगे नेगेटिव एक्स एक्सिस में, इमेज मिल सकती है आपको राइट हैंड साइड में प्लस एक्स एक्सिस में, लेकिन जो ऑब्जेक्ट है वो तो आपका माइनस एक्स एक्सिस में ही होता है। इसीलिए जो बेटा u की वैल्यू है, u की वैल्यू हम क्या लेंगे, माइनस में लेंगे। तो आपको ये बहुत ध्यान रखना है, बहुत ध्यान से सॉल्व करना है कि जो u है v है प्लस में लेना है माइनस में लेना है, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री को ध्यान रखते हुए, अदरवाइज आपका आंसर गलत हो जाएगा। तो बस कार्टेशियन कोऑर्डिनेट को फॉलो करते जाओ, u एंड वो की पोजिशन देखते जाओ and plus and minus sign उसी के अकॉर्डिंगली पुट करते जाओ।
अब इसके बाद हमें कैलकुलेट क्या करना है, हमें u की वैल्यू मिल गई, हमें f की वैल्यू मिल गई, हमें h की वैल्यू मिल गई। अब आगे पूछा है find the nature, position and size of the image, also find its magnification. तो इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम v को सॉल्व कर लेते हैं। अब v को कैसे सॉल्व करेंगे, तो we know very well v का फॉर्मूला क्या होता है, वही हम अपने लेंस फार्मूला को यूज करेंगे। One upon v minus one upon u equal to one upon f. हमें वन अपॉन वी को सॉल्व करना है तो क्या हो गया, one upon f plus one upon v. अब वन अपॉन एफ, एफ की वैल्यू क्या है, टेन प्लस में ही है। एंड इसके बाद यहाँ पे हमें किसकी वैल्यू चाहिए, यू की वैल्यू चाहिए। तो यू की वैल्यू कितनी है, ये v और u में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, that is the u। u is minus one upon fifteen, तो ये हो गया minus one upon fifteen. Okay, तो इस तरीके से कुछ हम इसे सॉल्व करेंगे। तो आगे हम इसे, अ, एलसीएम लेते हैं, तो ये थर्टी आ गया, टेन थ्री ज़ा थर्टी एंड फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी, तो ये हो गया वन बाय थर्टी। तो जो वन बाय वी है कितना मिला, वन बाय थर्टी, तो वी की वैल्यू मतलब इमेज कितनी हो गई थर्टी सेंटीमीटर की। तो देखिए अगर यहाँ पे आपको इमेज थर्टी सेंटीमीटर मिल रही है तो दैट इज तो क्लियर कि जितना आपका ऑब्जेक्ट है उसकी कंपैरेटिवली आपको लार्ज इमेज मिल रही है, उसकी कंपैरेटिवली आपको मैग्नीफाई इमेज होके मिल रही है। और ये पॉजिटिव साइन है, पॉजिटिव साइन है, तो पॉजिटिव साइन है तो मतलब लेंस के दूसरी साइड में आपको मिली है इमेज, लेंस के दूसरी साइड में आपको इमेज मिली है जो मैग्नीफाइड फॉर्म में है। तो दैट मीन्स ये जो इमेज है ये आपको क्या मिल रही है, रियल मिल रही है और ये इन्वर्टेड मिल रही है। अभी मैंने कैसे फाइंड आउट किया कि भाई मुझे ये पता है प्लस एक्स एक्सिस में है, प्लस एक्स एक्सिस में है, तो देखिए जिस साइड में आप रेज को डाल रहे हैं, जिस साइड में आप रे, अ, जो आपकी रेज है इंसिडेंट हो रही है उसके अपोजिट साइड में, उसके अपोजिट साइड में अगर आपको इमेज मिल रही है तो दैट इज रियल और इन्वर्टेड। यही तो हमने प्रीवियसली सीखा था। देखिए दोनों क्वेश्चन को ध्यान से कंपेयर कीजिएगा, आपके सारे फंडामेंटल बिल्कुल क्लियर हो जाएँगे। जो प्रीवियस क्लास में हमने दोनों टेबल्स देखी थी उसके थ्रू भी क्लियर हो जाएँगे, ठीक है। तो आपको ये चीजें ध्यान से देखनी है। देखिए जिस साइड आपका ऑब्जेक्ट है उसी साइड आपकी इमेज आ रही है, तो दैट मीन्स ये क्या है, वर्चुअल एंड इरेक्ट है। जिस साइड आपका ऑब्जेक्ट है उस साइड आपकी इमेज है, तो दैट मीन्स ये वर्चुअल और इरेक्ट है। Okay, in the same way जिस साइड आपका लेंस है उसके अपोजिट साइड में आपकी इमेज है तो वो क्या है, रियल और इन्वर्टेड है। तो बस इस कंसेप्ट का आपको ध्यान रखना है। अब आपके पास बेटा यू की वैल्यू है, आपके पास वी की वैल्यू भी है, तो यहाँ पे हम मैग्निफिकेशन कैलकुलेट कर सकते हैं ताकि आपको कंफर्म हो जाए कि जो आपकी इमेज है वो रियल और इन्वर्टेड है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे मैग्निफिकेशन कैलकुलेट किया किससे, वी अपॉन यू से। तो v की वैल्यू है थर्टी सेंटीमीटर, u की वैल्यू है माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर, तो यहाँ पे आपको कितना मिला, माइनस टू सेंटीमीटर। तो ऑफकोर्स जो हमारी इमेज है वो हमें बिल्कुल डबल होके मिली है। और अभी आपको बताया कि बेटा मैग्निफिकेशन नेगेटिव है, मैग्निफिकेशन नेगेटिव है, दैट मीन्स जो आपका इमेज है वो रियल और इन्वर्टेड है। ओके, तो देखिए यहाँ पर मैग्निफिकेशन अगर नेगेटिव होता है तो आपकी इमेज क्या है, रियल और इन्वर्टेड है, और अगर मैग्निफिकेशन पॉजिटिव है तो जो आपकी इमेज है वो वर्चुअल एंड इरेक्ट है। तो दोनों तरीके से यू कैन फाइंड इट। यहाँ पे मैग्निफिकेशन क्या था, पॉजिटिव था, और आगे वाले क्वेश्चन में हमने सॉल्व किया तो मैग्निफिकेशन क्या आ रहा है, नेगेटिव आ रहा है। दैट मीन्स जो हमारी इमेज है वो आपको किस टाइप की मिली, रियल मिली और इन्वर्टेड मिली। तो ये तो हमने एक सॉल्व कर लिया मैग्निफिकेशन। ओके, अब हमारे पास एच है, हमें यहाँ पे पोजीशन इमेज का साइज भी कैलकुलेट करना है। क्या कैलकुलेट करना है, इमेज का साइज भी कैलकुलेट करना है। अब ये इमेज का साइज कैसे कैलकुलेट करें, तो कौन से मैग्निफिकेशन के फॉर्मूले में, एस डैश अपॉन एच किसके इक्वल होगा, वी अपॉन यू के इक्वल होगा। ओके, तो यहाँ पे एस डैश एच है आपके पास। ओके, हमें क्या कैलकुलेट करना है, एस डैश कैलकुलेट करना है, एच की वैल्यू आपके पास है, तो ये हमने किया एच डैश कैलकुलेट, एच है इधर क्रॉस मल्टीप्लाई में हो गया एच वी अपॉन यू। अब हम वैल्यू रखना स्टार्ट करते हैं। तो बेटा हाइट कितनी है ऑब्जेक्ट की, that is 2 centimetre, and V की वैल्यू कितनी है 30 सेंटीमीटर, एंड यू की वैल्यू कितनी है माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर। तो माइनस फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी एंड टू टू ज़ा माइनस फोर, तो एच डैश आपको कितना मिला माइनस फोर सेंटीमीटर। तो ऑफकोर्स हमें देखिए जो इमेज मिल रही है वो किस साइड मिल रही है, लेंस के अपोजिट डायरेक्शन में, एंड जो उसकी हाइट है वो क्या है माइनस फोर सेंटीमीटर की है, माइनस है तो ये नेगेटिव एक्सेस में गया। तो आई विल सजेस्ट आपको फिगर भी जरूर ड्रॉ करना है। तो इस तरीके से हमने सॉल्व किया एग्जाम्पल नंबर 10.4। अब हम इसके बाद आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, पावर ऑफ लेंस। पावर का मतलब क्या है, अब आपने बहुत सारे लेंस देखे होंगे, स्पेक्स देखे होंगे, जिसमें हम बार बार डिस्कस करते हैं कि अच्छा इस लेंस की कितनी पावर है, इस लेंस की कितनी पावर है, तो वहां पे एक्चुअली पावर का मीनिंग क्या है। तो देखिए बेटा, किसी अगर हम ऐसा बोल रहे हैं कि इस लेंस की इतनी पावर है, तो दैट मीन्स ये उसका डिग्री का मेजरमेंट है, ठीक है। अब वो हम उसमें मेजर क्या कर रहे हैं कि जो लेंस है वो कितना कन्वर्स कर सकता है लाइट को और कितना डाइवर्स कर सकता है जब लाइट रे उसके ऊपर आके फॉल होती है, ठीक है। जब भी कोई लाइट रे इंसिडेंट होती है, ठीक है, जब भी कोई लाइट रे किसी भी लेंस के ऊपर इंसिडेंट होगी, कोई भी लेंस के ऊपर, तो वो क्या करेगा, या तो वो लाइट को कन्वर्स करेगा या फिर वो लाइट को डाइवर्स करेगा। तो वो किस डिग्री से, वो किस डिग्री से, अ, कन्वर्स कर रहा है और डाइवर्स कर रहा है, उसी के मेजरमेंट को हम क्या बोलते हैं, पावर ऑफ लेंस बोलते हैं। अब बहुत सिंपली तरी-, सिंपल तरीके से हम पावर को कैलकुलेट कर सकते हैं, किस तरीके से, वन अपॉन एफ से, वन अपॉन फोकल लेंथ से। जितनी कम फोकल लेंथ होगी उतनी ही ज्यादा लेंस की पावर होगी। ओके, तो इस फॉर्मूले से ये क्लियर हो गया कि जो फोकल लेंथ है वो किसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, पावर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। अगर हम पावर की एसआई यूनिट देखें तो क्या होती है, डायोप्टर। क्या होती है, डायोप्टर। किससे डिनोट करते हैं, कैपिटल डी से। ओके, कैपिटल डी से इसे डिनोट किया जाता है। अब देखो अगर आपके पास पावर गिवन है तो आप बता सकते हो कि कॉन्वेक्स है कि कॉन्केव है। यस, अगर पावर प्लस है, अगर पावर प्लस है तो ये लेंस कौन सा होगा, कॉन्वेक्स होगा। अगर पावर की वैल्यू माइनस में है तो लेंस कौन सा होगा, कॉन्केव होगा। अब अगर इसे और सिंपल करना हो तो एग्जैक्टली ये डिपेंडेंट तो किस पे है, फोकल लेंथ पे ही डिपेंडेंट है। अब हमें ये पता होता है कि जो कॉन्वेक्स है बेटा, कॉन्वेक्स में जो फोकल लेंथ है वो क्या होती है, पॉजिटिव होती है, क्योंकि सारी रेट, रेज क्या होती है, डाइवर्स हो जाती है एक पॉइंट पे, पॉजिटिव साइड में होके डाइवर्स होती है, तो फोकल लेंथ पॉजिटिव है तो पावर भी पॉजिटिव होगी, तो that means this lens is convex. And concave के अंदर क्या होता है, सारी लाइट रे एक ही पॉइंट पे आके मीट करती हुई दिखाई देती हैं, तो जो फोकल लेंथ है वो नेगेटिव हो गई तो पावर भी क्या हो गई, नेगेटिव हो गई। नेगेटिव साइड में मीट करती हुई दिखाई देती है ना बेटा कॉन्केव के अंदर, कि कोई भी लाइट रे आएगी उसको रिफ्रैक्ट होना चाहिए बट वो मीट इधर करती हुई दिखाई देती है नेगेटिव एक्स एक्सिस में। तो दिस इज द रीजन कि कॉन्केव के अंदर जो पावर है वो नेगेटिव क्यों होती है और कॉन्वेक्स के अंदर जो पावर है वो पॉजिटिव क्यों होती है। अब इसी के साथ हम कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। Define one dioptre of power of a lens. अगर मैं बोल रही हूँ कि बेटा कोई लेंस का पावर है वो वन डायोप्टर है तो इसका क्या मतलब है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि one dioptre is the defined as a power of lens whose focal length is one metre. तो वन डायोप्टर का मतलब क्या है, कोई लेंस जिसकी लेंथ कितनी है, फोकल लेंथ कितनी है, वन मीटर है। ओके, तो this is the exactly meaning of one dioptre. What is one diopter? Which focal length is, which lens focal length is 1 meter. Okay, अब हम आते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। तो this is the numerical, इसे बहुत अच्छे से करना है, इंपॉर्टेंट है। A convex lens form a real and inverted image. कोई कॉन्वेक्स लेंस है वो रियल और इन्वर्टेड इमेज बना रहा है। Okay, of a needle, most of case में कॉन्वेक्स के थ्रू हमें रियल और इन्वर्टेड इमेज ही मिलती है। Of a needle at a distance of 50 centimetre of it. Okay, Where is the needle placed in front of convex lens if the image is equal to the size of the object? Okay, हम जो नीडल है, मतलब जो नीडल का हमें क्या मिल रहा है कॉन्वेक्स लेंस के थ्रू, आपने कॉन्वेक्स लेंस लिया, कॉन्वेक्स लेंस के थ्रू आपने एक नीडल लिया, ठीक है, नीडल को किसी डिस्टेंस पे रखा, जैसे यहाँ पर ये जो एरो का साइन है, ये मान लीजिए ये आपकी नीडल है। ओके, तो ये नीडल आपका ऑब्जेक्ट हो गया। अब इस ऑब्जेक्ट के थ्रू आपको रियल और इन्वर्टेड इमेज मिल रही है, तो दैट इज फॉर श्योर ये कि जो रियल और इन्वर्टेड इमेज है वो लेंस के अपोजिट डायरेक्शन में मिल रही है, कॉन्वेक्स में मिलती भी इसी तरीके से है। क्लियर है।
And at a distance of 50 centimetre for it. तो और आगे इसने ये बता रखा है कि बेटा जो इमेज का डिस्टेंस है, इमेज का डिस्टेंस है वो कहाँ मिल रहा है, 50 सेंटीमीटर पे मिल रहा है। तो ये भी गिवन है। इमेज का डिस्टेंस है वो कहाँ मिल रहा है, 50 सेंटीमीटर में मिल रहा है। तो इमेज के डिस्टेंस को हम वी से डिनोट करते हैं। अब इसे प्लस में ले या माइनस में ले, तो इमेज है वो बन तो प्लस एक्स एक्सिस में रही है, इमेज किधर आ रही है, प्लस एक्स एक्सिस में आ रही है। तो जो v का वैल्यू है वो कितना हो गया, प्लस फिफ्टी सेंटीमीटर। ओके, क्योंकि वो पॉजिटिव साइड में बन रही है। क्लियर है। अब आगे क्वेश्चन में ये पूछा है कि हम नीडल को कहाँ पुटअप करें जब आपकी इमेज साइज के बिल्कुल इक्वल हो। तो वैसे तो आपको याद होना चाहिए, ठीक है, बिल्कुल याद होना चाहिए कि जब आपका ऑब्जेक्ट फोकस पे पुटअप किया जाता है, ठीक है, बिल्कुल फोकस पे पुटअप किया जाता है, तो जो साइज है वो बिल्कुल इक्वल मिलता है ऑब्जेक्ट और इमेज का। Exactly exactly. अब यहाँ पर यह भी पता है कि जो ऑब्जेक्ट को हमने 50 सेंटीमीटर पे पुटअप किया है तो मतलब मैग्निफिकेशन क्या हो रहा है, 1 हो रहा है, तो मतलब हमें जो ऑब्जेक्ट का साइन है वो भी क्या मिलेगा, 50 सेंटीमीटर। एक इस साइड 50 सेंटीमीटर पे होगा, एक साइड इस साइड 50 सेंटीमीटर पे होगा, तभी आपको मैग्निफिकेशन क्या मिलेगा, 1 मिलेगा। क्लियर है। रियल और इन्वर्टेड इमेज है, ठीक है, साइज बिल्कुल सेम है, तो मैग्निफिकेशन कितना हो गया, माइनस वन। ठीक है, कैसे हुआ, क्योंकि देखिए मैग्निफिकेशन क्या होता है, v अपॉन यू। अगर v प्लस फिफ्टी है तो ऑब्जेक्ट है वो भी कितना है, दोनों का साइज बिल्कुल इक्वल है ना, साइज बिल्कुल इक्वल है, तो v और u का रेशियो भी क्या होगा, बिल्कुल इक्वल होगा कि नहीं होगा। S डैश अपॉन h किसके इक्वल मिला, माइनस वन के इक्वल मिला। माइनस क्यों लिया, क्योंकि रियल और इन्वर्टेड है। तो v अपॉन यू भी कितना हो गया बेटा, माइनस वन हो गया। v की वैल्यू क्या है, 50 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे आप u की वैल्यू को निकाल सकते हो, u कितना हो गया, minus fifty centimetre. As you can see इसे हमने किस साइड रखा है, वैसे भी नेगेटिव एक्स एक्सिस में रखा है। तो यहाँ पर हमने u की वैल्यू निकाल ली, हमारे पास v की वैल्यू आ गई। अब हम कैलकुलेट करेंगे फोकल लेंथ को। किसको कैलकुलेट करेंगे, फोकल लेंथ को। तो अब देखिए फोकल लेंथ कैसे कैलकुलेट करते हैं, फोकल लेंथ का फॉर्मूला यहाँ पर क्या होगा और इसको कैसे कैलकुलेट किया जाएगा। तो फोकल लेंथ बेटा देखिए ये इमेज का सेंटर और जहां पे आके सारी राइट रे मीट होती है, जहां पे आके सारी राइट रेज मीट होती है उसी को बोलते हैं हम फोकल लेंथ। अब देखिए कॉन्वेक्स के अंदर हमने ये देखा था कि अगर हमारा ऑब्जेक्ट टू एफ पे है, ऑब्जेक्ट टू एफ पे है तो इमेज भी हमें किधर मिलती है, टू एफ में मिलती है। और इस केस में और इस केस में इस केस में होता क्या है, या फिर आप सेंटर ऑफ कर्वेचर भी बोल सकते हैं। अगर आपका ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर पे है, अगर आपका ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर पे या टू एफ पे है, तो इमेज भी आपको सेंटर ऑफ कर्वेचर पे या टू एफ पे ही मिलेगी। क्लियर कट है। एंड जो एफ है वो क्या हो गया, इसका हाफ पॉइंट हो गया। ठीक है, तो अगर हमने अपने ऑब्जेक्ट को 50 सेंटीमीटर पे रखा है, और the one is very very important thing, one is very very important thing, image का साइज और ऑब्जेक्ट का साइज भी क्या होता है इस केस में बिल्कुल इक्वल होता है। कब होता है, जब आपने अपने ऑब्जेक्ट को टू एफ पे रखा है।
तो बेसिकली आपको स्ट्राइक हो जाना चाहिए था। जैसे ही आपको क्वेश्चन में ये गिवन है ना कि रियल और इन्वर्टेड है एंड ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस और इमेज का डिस्टेंस साइज बिल्कुल इक्वल है, साइज बिल्कुल इक्वल है, ठीक है, दोनों की हाइट बिल्कुल इक्वल है, तो मतलब हमने अपने ऑब्जेक्ट को टू एफ पे ही रखा है। अब यहाँ से आप क्या फोकल लेंथ कैलकुलेट नहीं कर सकते? बिल्कुल कैलकुलेट कर सकते हैं। जब टू एफ की वैल्यू हमारे पास 50 सेंटीमीटर है, ठीक है, हमने अपने ऑब्जेक्ट को 50 सेंटीमीटर पे रखा है, टू एफ इज 50 सेंटीमीटर, तो थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन था जिसको आपको बहुत ध्यान से करना था। तो आपको फोकल लेंथ कितनी मिल गई, 50 बाई टू, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। तो ये एक छोटा सा कंसेप्ट था जो आपको याद रखना था। ओके, अब हमें क्या निकालनी है, पावर ऑफ लेंस। तो ये जो फोकल लेंथ आई है सेंटीमीटर में आई है, हम इसे मीटर में कन्वर्ट कर देते हैं क्योंकि जो पावर है वो अब वन अपॉन फोकल लेंथ होती है, अभी हमने देखा, बट वो उसको मीटर में लेना है, तो ये सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट किया तो कितना हुआ, 0.5 मीटर। क्या हुआ, 0.5 मीटर। अब हमें पावर कैलकुलेट करनी है तो that is one upon focal length, तो वन अपॉन फोकल लेंथ कितनी है, 0.25, तो कितना हुआ 100 बाई 25 एंड 25 फोर ज़ा 100। तो हमें पावर ऑफ द लेंस कितनी मिली, 4 डायोप्टर। तो इस तरीके से हमें क्वेश्चन को कैलकुलेट करना था। अब हम आते हैं थर्ड क्वेश्चन पे, that is very very easy question, find the power of a concave lens of focal length 2 metre. तो देखिए फोकल लेंथ कितनी दे रखी है, 2 मीटर, बट हमें ये प्लस में लेनी है माइनस में लेनी है। तो देखिए कॉन्केव लेंस है, कॉन्केव लेंस है जहां पे आपको इमेज है वो किस साइड मिलती है, नेगेटिव साइड में मिलती है, ठीक है, it's just like appear to me. तो फोकल लेंथ क्या हो गई, नेगेटिव हो गई, इस चीज को ध्यान रखना है। पावर कैलकुलेट करनी है तो that is 1 upon focal length, तो ये हो गया 1 अपॉन माइनस टू, तो that is minus zero point five dioptre is power of the lens. तो इस तरीके से हमने थर्ड क्वेश्चन कंप्लीट किया। तो बेटा आज की क्लास में हमने light_reflection and refraction चैप्टर को कंप्लीट किया। मिलते हैं इसके एक्सरसाइज क्वेश्चंस के साथ। Till then thanks, take care of yours, thanks of, thanks for watching and please click to subscribe. Bye all.